नमस्कार, सुप्रभात। आने वाले हिंदू नववर्ष की आपको, आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। और इस नववर्ष में आप सभी लोग JAHAR MUKHT KHETI की शुरुआत करें अपने और अपने बच्चों के लिए। ये मेरी दिली ख्वाहिश है, इच्छा है। जैसा कि आपने पढ़ा, मैंने बताया था कि आप अपने खेत का, जिसे बेकार समझ के जो चीज़ें अपने खेत का फेंक देते हैं, वो सोना है खेत के लिए। और ये कैसे उसको मैं बताऊंगा, जैसा कि आप जान रहे हैं मैं ऑर्गेनिक खेती कर रहा हूँ, ऑर्गेनिक खेती आपको बता रहा हूँ, तो ऑर्गेनिक खेती कर भी रहा हूँ। ये सारी ऑर्गेनिक फसलें लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं, फ्रूट वगैरह भी इसमें बहुत अच्छे आ रहे हैं। अब दोस्तों मैं बताऊं कि बहुत सारे ऐसे किसान हैं, मैंने अपने बचपने में जो चीज़ें देख रखी हैं, हमारे जो पूर्वज थे वो क्या करते थे, जैसे हम लोग अभी क्या करेंगे, इसके कोई भी किसान अभी क्या करता है खेत का, कि वो अपने खेत में फसल अवशेषों को उठाता है, बाहर ले आकर के फेंक देता है या सुखा के जला देता है। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, उस खाद का ज़बरदस्त फ़ायदा मुझे मिल रहा है, जो मैंने, अ, अपने दूसरे चैनल, अ, KN MAURYA ब्लॉग पे आपको बताया था कि मैंने कैसे मछली वाले डब्बे में खाद बना करके ऑर्गेनिक दिया था पौधों को, और आप देखिएगा कि कितने ज़बरदस्त रिजल्ट हैं। उसी, उसी को देख करके मैं अपने खेत में खाद बना रहा हूँ। और खाद बनाने का तरीका ये नया नहीं है, इसे हमारे बुजुर्ग बनाते रहे हैं। और इसे यदि आप बनाना शुरू करेंगे, मैं चाहूँगा कि आप शुरू करें, शुरू नहीं करेंगे, मैं चाहूँगा कि शुरू करें, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त खाद बनेगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने कोने में एक 3 फीट का गड्ढा खोद दिया है। इस गड्ढे में मैं क्या करूँगा कि जो फसल अवशेष हमारे खेत के बचते हैं उसको ले आके नीचे डालता हूँ। इसके अलावा जो घास आप चुनते हैं, घास जो हम निकालते हैं, जैसा कि मैं इसमें घास डाल चुका हूँ, घास डालेंगे, घर का जो कूड़ा कचरा है उसको डालेंगे। और इसको क्या करेंगे कि जब भी मैं पानी दूंगा, जैसे मैंने इसमें 2 दिन पहले पानी चलाया तो इसमें भी पानी से भर दिया, इससे क्या होगा, ये धीरे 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 सड़ना शुरू होगा। और 6 महीने, जब 6 मंथ हो जाएंगे तो 6 महीने में ये इतना शानदार खाद बन जाएगा, इतना शानदार खाद बन जाएगा कि आप जो रासायनिक फर्टिलाइजर डालते हैं उससे भी ज़्यादा काम करेगा। क्यों? देखिए, जैसे एक ये पौधा है, ये जैसे मैंने ये सब्जी है, बोकला कहते हैं इसको, मैंने लगा रखा है। तो देखिए ये बोकला हम खा चुके हैं, इसको, इसके डंठल को भी तैयार होने में वही चीज़ें लगी हैं, वही चीज़ें, अ, यूज हुई हैं जो एक पौधे में होनी चाहिए। घास आप लेते हैं अपने खेत का, कोई भी पौधा लेते हैं तो उसमें भी वही न्यूट्रिशन चाहिए जो उन्नीस प्रकार के तत्व लगते हैं, वो सारे तत्व उसमें होते हैं। जब इसमें हम बाहर रख करके फेंक देंगे तो अपने ही हाथों से हमने अपना सारा लगभग 80% जो हमारे खेत के लिए सोने का काम करेगा उसे हमने जला दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इन चीज़ों को थोड़ा सा आओ बाबू, मैंने क्या किया है, देखिए मैंने एक गड्ढा खोदा, गड्ढे में मैंने क्या किया, ये घास है, देखिए ये घास है, घास मेरे खेत से निकली, मैंने इसमें डाल दिया। ये हमने बाटी चोखा लगाया तो घर में ये जो राख औरतें खाना बनाती हैं, ये राख है, राख में भी बड़े पोषक तत्व होते हैं, आप जानते होंगे, तो राख को फेंके नहीं। और देखिए ये इसको भी डाल दिया। इसके अलावा जो भी कचरा मेरे खेत से निकलेगा, अब इसको मैं डालते जाऊंगा, डालते जाऊंगा, और जब भी मैं पानी दूंगा तो इसमें थोड़ा सा खोल दूंगा जिससे ये भर जाए। जब ये भरता जाएगा तो लगभग मैं इसे छः महीने सड़ाऊंगा और छः महीने के बाद जब ये फसल को मैं बदलूंगा तो सारे फसल अवशेषों को एक तरफ फिर से इकट्ठा कर लूँगा और इसमें से खोद खोद करके पूरे खेत में इसको फैला दूंगा और फिर सारे फसल अवशेषों को उठा करके इसमें डाल दूंगा और फिर पानी चला दूंगा। इस खेत में मैं जब भी पानी चलाऊंगा इसमें पानी भरने दूंगा। इससे क्या होगा, यह एक ज़बरदस्त खाद बन के तैयार हो जाएगी, क्योंकि एक पौधा जो बड़ा प्लांट होता है उसके कुछ ही फ्रूट हम खाते हैं, पूरा पौधा हमारे खेतों में रहता है, तो पूरा पोषक तत्व तो खेत में ही है। अब इसको सड़ा के यदि खेत में डालते हैं तो बहुत ज़बरदस्त काम आएगा, क्योंकि मेरा ये मानना है कि आपके खेत का कोई भी फल, फूल, सब्जी या डंठल, यहाँ तक कि घास का टुकड़ा, यहाँ तक कि कुछ भी जो पौधा के रूप में कोई भी चीज़ हो वो बेकार नहीं है, बशर्ते हम उसका सही उपयोग जानें और सही जानकारी के साथ प्रयोग करें तो चीज़ें बहुत अच्छी हैं। ये चीज़ें मैं प्रयास ये करूँगा कि आप यदि खेती कर रहे हैं तो एक एकड़ में यदि खेत है तो पाँच बाई पाँच का पाँच फीट के ऐसे तिकोने में, जहाँ कोना हो वहाँ रखिए, खेत से एक तरफ तिकोने में पाँच फीट का लेकर के व्यास और पाँच फीट गड्ढा तैयार करिए और इसमें खाद बनाना शुरू करिए। मित्रों, एक बार श्रम लगेगा, लेकिन यकीन मानिए ये जो खाद बनेगी वो ज़बरदस्त बनेगी। बताइएगा ये चीज़ें आपको कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।